चमकता जीवन सिवा संस्थान और नशामुक्ती पुनर्वास केंद्र के द्वारा दिपावली पर्व के शुबावसर पर कच्ची बस्ती शित्र में मिठाई वित्रत कर खुशिया साजा की गई संस्थान अध्यक्ष चेतन पारिक ने बताया कि संस्थान द्वारा हर वर्ष दिपावली पर्व के अवसर पर मिठाई वित्रत की जाती है एसे बस्ती शित्र में जरुरत मन्द बच्चों के बीच मिठाई वित्रत की गई संस्था द्वारा पठाकों के इस्थान पर मिठाई वित्रत करने का लक्ष रखा जाता है ताकि धन का दुरुपयोग ना हो पर्यावर संतूलित रहे ऐसे बच्चे जो खुशिय तलाश्टे हैं उन तक खुशिय पहुँचे और उनका मुझ बीठा हो सके इसके लिए 100 किलो मिठाई का वित्रण किया गया इस अवसर पर संस्था संदक्षक मधुजाजू मनीश पारिक वजय उपाध्याई गिरी राज पारिक रणवीर राणावत सुरेंद्र प्रारिक सुशी लूढा उमर मंसूरी सहित कई संस्था के पधादी कारी मौजूद थे चमकता जीवन सेवा संस्थान की और से हर वर्ष की बाती इस वर्ष मी संस्थाने निरदन बच्चों कथी रस्तियों में 1100 किलो मिठाई का वित्रण किया है और सभी की साथ खुशियां बनाने के लिए हम फटा के नहीं छोड़ के हर और सकी बाती मिठाई का वित्रन करके ही इनके साथ खुशियां बाटना जाते हैं